बॉलिवुड अभिनेता सुशान्त सिंग राजपूत ने आत्म हत्या कर ली है। उन्होंने बांदरा स्थित अपने घर में खुद को फासी लगाई। सुशान्त सिंग राजपूत बॉलिवुड के जाने माने अभिनेता थे। उनकी इस तरह अचानक मौत की खबर आने से काफी अच्छा चल रहा था। अपने करियर में उन्होंने MS धूनी जैसी हिट फिल्म दी थी। फिल्मी दुनिया में कदम रखने से पहले सुशान्त थेटर और टीवी में काफी लोगप्रिया चहरा बन चुके थे। उनको टीवी की दुनिया में पवित्र रिष्टा सीरि अपने सपनों को पूरा करने के लिए एक्टिंग की तरफ रुख किया था। शुरुवात में उन्होंने बैक अप डांसर के तौर पर काम किया। इसके बाद किस देश में है मेरा दिल नामक सीरियल में उन्हें एक्टिंग का पहला ब्रेक मिला। और फिर पवित्र रिष् पोचे फिल्म में एहम रोल मिला। इसके बाद तो जैसी सुषांत के करियर का ग्राफ ऊपर ही चड़ता गया। उन्होंने एक के बाद एक कई हिट फिल्में दी जिसमें शुद्ध देशी रोमांस, पीके, एमेस धोनी और केदारनाथ शामिल है। करियर के लिहास से बेहत ब्रेक अप की खबरें आई। ऐसा माना गया कि शुषांत के फिल्मी दुनिया में सफल होने के बाद दोनों के बीच दूरियां बढ़ गई थी। इस बीच आपको यह भी बता दें कि कुछ दिन पहले ही शुषांत की एक्स मैनेजर रह चुकी, दिशा सलियन की भी एक इम शुषांत हमारी यादों में हमेशा रहेंगे पीके के सरफराज और एमस धूनी के माही के रूप में